अच्छा सुनो सब्स्क्राइब करने के बाद ना घंटी बचा देना ताकि मैं जब भी कोई नया वीडियो अप्लोड करू तो तुमारी फोल की भी घंटी बचे अच्छा स्वागत आपका आपके ही चैनल के जिने उसमें मुख्य मंद्री के बेटे से शादी करके बहुत ज़दा खुशन है यह अभी नीत्री पती के खातिर छोड़ चुकी है अपना सफल करियर बॉलिव इंडेस्टिय में कई ऐसे ही खुपसुरत अभी नीत्री हैं जिन जिसने अपने क्यूटनेस और मासूमित के जल्व विखेर कर हर किसी को अपना फैंस बना लिया है लेकिन आजम फिल्मों में नजर नहीं आती है लेकिन जलीना ने साथ वाजार तीन में आई फिल्म तुझे मेरी कसं से बॉलिवुड में कदम रखा था इसके बाद कई बड देशमुक महाराष्टे के मुख्य मंदरी रह चुके हैं विलाज देशमुक के बेटे हैं आपको बताते इन दिनों लव स्टोरी की शुरुआत पहली ही फिल्म से हुई थी दोनों की मुलागा थैदराबाद एरपोड पर ही हुई थी तब रितेश देशमुक के पापा महा दोनों की शादी को लेकर जीमदारिया बढ़ रही है और ऐसा ही है जिलेनिया के साथ ही हुआ शादी हो जाने पर प्रसनल लाइफ में कुछ ज़्यादा ही व्यस्त हो गई है उन्होंने अपने पती रिटेश देशमुक के खातिर फिल्म करियर को भी अल्विदा कह दिया है जाने प्राइम हो अपने बच्चों के साथ ही स्पैन कर दी है आए दिन पती के साथ में घुमते फिरते भी नजर आती है आजकल फिर से जलेनिया लाइम लाइट से आने लगी है और हो सकता है कि वह जल्दी बॉलिवोड में भी नजर आएंगी जिन्मिया की सब्दा के एक कपल जोडी माने जादी है जी आदो सब्सक्राइब करें इन कपल के बारे में कुछ भी कहना चाहिए प्लीस कमेंट करके जुरू बताएं वीडियो को शेयर करें चैनल को सुस्क्राइब करें